So very good evening guys, Berlin the side, welcome back to another learning video from TradeLikeBerlin. आज अपन एक ऐसे टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं जिसके बारे में 99% ऑफ द बिगनर्स, 99% ऑफ द पीपल्स जो स्टॉक मार्केट में आते हैं या फिर जो ट्रेडिंग में आते हैं वो इसके बारे में कहीं ना कहीं सुने होंगे या कहीं ना कहीं ऐसा लिखा देखा होगा कि price action is the king, ठीक है, या कहीं ऐसा पढ़ा होगा I am a price action trader, pure price action, ठीक है, ऐसा कहीं पे पढ़ा होगा, या Price action strategy, ठीक है। मैं आपके सामने आज ये चीज़ें क्लियर करने वाला हूँ कि ये होता क्या है, ठीक है। I don't know लोगों ने इसे, लोगों ने इस चीज़ को कैसे पढ़ाया है, I don't know आपने किसी का अगर कोर्स लिया है तो उस बंदे ने इसको कैसे पढ़ाया है, ठीक है। I don't know कि यूट्यूब में अगर आपने किसी वीडियो को देखा है तो उसने कैसे इस चीज़ को एक्सप्लेन किया है। मुझे इतना पता है कि मार्केट ने जैसा मुझे बताया है मैं सेम टू सेम डिट्टो उसी चीज़ को आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ, ओके। एंड मैं 110% ट्राई करूंगा कि जितना ईजी लैंग्वेज हो पाए उतना ईजी लैंग्वेज में आपको समझा सकूं, okay. So let's begin with the video guys. मैं आपके सामने यहाँ दो वर्ड्स लिख रहा हूँ, ठीक है, एंड आप समझ लीजिए यहाँ पे दो वर्ड्स लिखे हैं, Price action, ठीक है, ये दो वर्ड्स लिखे हैं। आपका इंग्लिश का एग्जामिनेशन है, ठीक है, आपने इंग्लिश सीखी है एंड उसके बाद आप समझ लीजिए आप पेपर देने गए हैं, ठीक है। मैं आपके सामने ये क्वेश्चन है, explain the meaning of price, explain the meaning of these words price action, ठीक है। आपको वहां पे कुछ नहीं करना है, आपको इन दोनों वर्ड्स को, ये दो वर्ड्स इंग्लिश में लिखे हुए हैं, इनको हिंदी में कन्वर्ट करना है, that's it. या फिर इनकी मीनिंग, इनके लिए एक छोटा सा डेफिनेशन लिखना है, ठीक है। अब भाई आपने इंग्लिश पढ़ी हुई है इतनी, आप इन दोनों का एटलीस्ट इन दोनों जो वर्ड्स लिखे हुए हैं Price action, ये इंग्लिश में लिखे हुए हैं, इनको हिंदी में कन्वर्ट करने में तो कोई बड़ी बात है नहीं, ठीक है। दो वर्ड्स हैं Price action, ये दो वर्ड्स हैं, इनको इंग्लिश में लिखा हुआ है, इनको हिंदी में करना है, ठीक है। चलिए आप अपने मन में सोच लीजिए, आपको नहीं पता तो मैं बताता हूँ, ठीक है। प्राइस भाव, अब एक्शन क्या हो रहा है, इसका मतलब क्या हुआ बताइए। भाव क्या एक्ट कर रहा है, प्राइस क्या एक्ट कर रहा है, ठीक है। जैसे मैंने आपको एक झापड़ मारा, ठीक है, तो आप वहां पे क्या एक्ट करोगे, मेरे को वापस मारोगे ना, तो वहां पे एक एक्शन हुआ ना, that means आप कुछ एक्ट कर रहे हो, ठीक है। मैंने आपको थप्पड़ मारा, आपने उसका एक्ट किया एंड वापस से थप्पड़ मारा, अपने बीच में लड़ाई होगी, तो वहां पे आपने एक्शन लिया ना। सेम चीज है, मैं आपको समझा रहा हूं वो चीज, ठीक है, ध्यान से सुनिएगा। आप समझ लीजिए ये कोई एक एम ए है, ठीक है, मूविंग एवरेज। मैं थोड़ा सा पहले हार्ड लैंग्वेज यूज़ कर रहा हूँ, फिर उसके बाद जब इजी समझाऊंगा ना तो आपको ज़्यादा आसान लगेगा, ठीक है। मूविंग एवरेज के बारे में तो आपने सुना होगा, ठीक है। अब एक एग्जाम्पल ले लीजिए आप, मूविंग एवरेज के पास एक कैंडल बनी है, ठीक है, अब मान के चलिए वो कैंडल ने नीचे से रिजेक्शन दिया है, that means moving average के बाद पास कुछ ऐसी कैंडल बनी, ठीक है, दिख रहा होगा आपको, अब दिख रहा होगा क्लियर, ठीक है। मूविंग एवरेज के पास एक ऐसी कैंडल बनी है, that means moving, moving average के पास प्राइस ने क्या किया है, प्राइस ने एक्ट किया है। प्राइस ने कैसा एक्ट किया है, प्राइस ने नीचे से रिजेक्शन दिखाई है, that means वहां पे कुछ ना कुछ Price action हुआ है। अब Price action आपको क्या बोल रहा है, भाई मेरे को यहां से बाइंग दिख रही है, मैं यहां से ऊपर जाऊंगा, ठीक है। अब ऑब्वियसली ना आप समझ लीजिए ये सेलर्स हैं, ठीक है। अब एक बात समझने का ट्राई कीजिए, ये कैंडल अगर ऐसे कंप्लीट बनती तब आपको क्या समझ में आता कि नहीं भाई वहां पर कंप्लीटली सेलर्स हैं, मुझे अभी बाइंग नहीं करनी चाहिए। अब पर वहां पर ये कैंडल कैसी बनी है, कुछ इस तरीके से बनी, ठीक है। तो आपको क्या समझ में आ रहा है, नीचे से बाइंग आ रही है, ठीक है। चलिए ये तो हो गया आपका एक और वे, इंडिकेटर के पास समझा दिया मैंने आपको, ठीक है। अब मैं आपको समझाता हूँ थोड़ा और ईजी वे में, ताकि आपको और आसानी से समझ में आए, ठीक है। चलिए क्लीन कर लेते हैं चार्ट्स को। यहाँ पे चार्ट्स हो गए क्लीन। अब मुझे एक बात बताइए, आपको सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस तो बनाने आते होंगे ना, सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस तो बनाने आते होंगे। I hope आपने सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के बारे में पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा तो मैं आपको तुरंत समझा रहा हूँ, ध्यान से देखिए, ठीक है। ध्यान से देखिए, तुरंत बता रहा हूँ विद इन थर्टी सेकेंड्स, और इतना ईजी लैंग्वेज में बताऊंगा कि तुरंत आपको पता चल जाएगा, ठीक है। चलिए ये दो हैं, ठीक है। आप समझ लीजिए जिस घर में आप video देख रहे हैं ये उस घर का फ्लोर है और ये उस घर की छत है, ठीक है। आप खड़े हो यहाँ, ठीक है, आपका नाम एक्स है, ठीक है। आप यहाँ पे खड़े हो, आपने, आपके पास एक बॉल है, आप बॉल को फ्लोर पे जब मारोगे तो बॉल कहाँ जाएगी? मान के चलो आपने एक बॉल को फ्लोर में मारा तेज से, तो बॉल कहाँ जाएगी? ऑब्वियस सा बात है, बॉल ऊपर जाएगा छत में। अब छत से पड़ के, छत तोड़ के तो चले नहीं जाएगी ना, वापस से छत में पड़ के नीचे आएगी। तो क्या हो रहा है, बॉल को इस एरिया से सपोर्ट मिल रहा है और बॉल इस एरिया से रेजिस्टेंस मिल रहा है, ठीक है। That means ऊपर पड़ के नीचे आ रही, इसी को सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस बोलते हैं हम ट्रेडिंग में, ठीक है। I hope थोड़ा बहुत तो समझ गए होगे, ठीक है। चलिए देखो यार, आ, मुझे नहीं पता लोग क्यों मतलब शुरू से नहीं पढ़ाते, मुझे नहीं पता कि आ, लोगों को क्यों लगता है कि सबको सारी चीज़ें पता होगी, ठीक है। बट मुझे ये पता है कि नहीं, मुझे ये सारी चीज़ें नहीं मिली थी कहीं पे जब मैं एक बिगनर था, तो मैं आपको ये दिक्कतें ना होने दूँ, ठीक है। अब चलिए मैं आपको बताता हूँ थोड़े और आ, आसान तरीके से, ठीक है। चलिए यहाँ पे दो चीज़ ड्रॉ कर लेते हैं, एक ड्रॉ कर लेते हैं सपोर्ट और एक ड्रॉ कर लेते हैं रेजिस्टेंस, ठीक है। चलिए ये एक ड्रॉ कर लिया मैंने सपोर्ट लेवल, अब मैं ड्रॉ करूंगा एक रेजिस्टेंस।
ये दो लेवल्स हो गए, सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस, ये दो लेवल हो गए आपके, ठीक है। अब मुझे एक बात बताइए, Price action मैं आपको अब समझा रहा हूं, ध्यान सुन, ध्यान से सुनिएगा हर चीज को, ठीक है। आपके सपोर्ट के पास आपकी जब बॉल है, जो मतलब जो आपने बॉल रखी थी, आपके पास टेनिस बॉल थी, टेनिस बॉल को जब आपने फ्लोर पे जब मारा तो टेनिस बॉल ने कोई एक्शन लिया ना। अब टेनिस बॉल वहां पे जाके जम तो नहीं गई ना, टेनिस बॉल ने कोई एक्शन लिया तब टेनिस बॉल जाके ऊपर लगी अपने रेजिस्टेंस पे। सेम चीज है भाई, प्राइस जब आपके सपोर्ट में आ रहा है तो उसने क्या एक्शन लिया, that is known as price action. Price action कोई इंडिकेटर नहीं है, ठीक है। Price action की कोई स्ट्रैटेजी नहीं होती है, ठीक है। Price action क्या है मैं वो समझा रहा हूं आपको, ठीक है। ध्यान से सुनिए मेरे वर्ड्स को, बार बार सुनिए, ठीक है। इतना इजी एग्जाम्पल से बता रहा हूं कि क्या बताऊं यार, ध्यान दीजिए। अब जब प्राइस आपके सपोर्ट एरिया में आया, ये दिख रहा होगा आपको, प्राइस आपके जब सपोर्ट एरिया में आया है ना, तो प्राइस ने क्या एक्शन लिया, प्राइस ने रिएक्शन दिखाई है। इसका मतलब आपको क्या समझ में आया, यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग भी हुई है, यहाँ पे आपको ये भी समझ में आ रहा होगा कि बायर्स ने बाइंग भी की है, ओके। अब अगले दिन मार्केट खुला, मार्केट फिर से इस एरिया में आया, क्या हुआ, फिर से इस एरिया में बाइंग हुई। आपको पता है जब मार्केट लास्ट एरिया में आया था तो इस एरिया में क्या हुआ था, आपको पता है ये चीज़। देखिए मैं क्लियर कर रहा हूँ, ध्यान से देखिएगा। फर्स्ट टाइम मार्केट आया, सेकेंड टाइम मार्केट आया, तो भाई आपको तो पता है ना जब लास्ट दो बार मार्केट यहाँ पे आया था तो प्राइस ने क्या एक्शन लिया था, आपको यहाँ पे तो पता है, यहाँ पे दिख रहा है रिजेक्शन, यहाँ पे दिख रहा है रिजेक्शन, तो थर्ड टाइम आपको पता चल ही जाएगा कि प्राइस क्या एक्ट करने वाला है, ठीक है। सिंपल सी बात है, प्राइस ने क्या एक्ट किया, दिखाया रिजेक्शन, आपने सीई बाय किया, आपको प्रॉफिट बन गया। That is called price action trading, ठीक है। भाई लोगों ने इतना कंफ्यूज कर दिया है इस आ, इतने प्यारे टॉपिक को कि मैं बता नहीं सकता, कि हर बिगिनर डर रहा है कि भाई मेरे को भी Price action ट्रेडर बनना है, बहुत हार्ड चीज़ है। नहीं भाई, Price action का मतलब तो समझो, ठीक है। चलिए और एग्जाम्पल्स लेते हैं आपके सामने, और कितने एग्जाम्पल दे सकता हूँ मैं, कितने ही एग्जाम्पल दे सकता हूँ, ठीक है। चलिए मैं आपको और सिंपल एग्जाम्पल से ट्राई करूँगा, और सिंपल एग्जाम्पल से एक बार ट्राई करूँगा, ठीक है। जस्ट अ सेकेंड, चार्ट में अपन थोड़ा पीछे चले जाते हैं ताकि एक ब्यूटीफुल एग्जाम्पल आपको दे पाऊँ। ओके, चलिए आपको, आपने पढ़ा सपोर्ट, एक सेकेंड, आपने पढ़ा भाई ये कुछ कुछ भी बना रहा हूँ ना मैं, आप मत समझना कि वहाँ से सपोर्ट बना रहा हूँ। आपने ये पढ़ लिया सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस में होता है क्या, ठीक है। अब मैं आपको बताने वाला हूँ, चलिए ट्रेंड लाइन में भी Price action, देखिए Price action एक ऐसी चीज़ है जो आपको कहीं भी दिखा सकती है, ठीक है, कहीं भी दिख सकता है कि प्राइस कहाँ पे क्या एक्ट कर रहा है। यहाँ पे देखिए, ध्यान से देखिएगा, ध्यान से देखिए, चलिए अब मुझे एक बात बताइए, इस एरिया के पास जब प्राइस आया तो क्या एक्ट किया, अपसाइड गया। अब जब दूसरी बार आया तो आपको पता है भाई कि पिछली बार जब इस एरिया के आसपास आया था तो प्राइस ने क्या एक्शन लिया था, तो आप दूसरी बार बाइंग करोगे, ठीक है। अब मैं आपको एक चीज़ की और गारंटी दे सकता हूं, अगर प्राइस यहां तक आता ना तो फिर रिएक्ट करता, ओके। दैट मीन्स आपको प्रीवियस थोड़ा देखना है भाई, जब इस एरिया में पिछली बार प्राइस आया है तो प्राइस ने क्या एक्ट किया है, ठीक है। चलिए सेम चीज़ उल्टी कर दीजिए, मतलब उल्टा साइड पे ले लीजिए। देखिए यहां पर देखिए, यहां पर देखिए क्या समझ में आ रहा है आपको, प्राइस आया, क्या एक्शन लिया प्राइस ने, दिख गया आपको। आपको पता है पिछली बार जब यहाँ प्राइस आया था तो क्या एक्शन लिया था, आपने एक लाइन खींच दी। इस बार देखिए प्राइस फिर वहां पे आया, वहां से क्या एक्शन लिया प्राइस ने। सिंपल सी चीज़ है, आपको पिछली बार देखना है पिछली बार इस एरिया में प्राइस ने क्या किया था, ठीक है। ये मिट गया। मैं आपको और इजी एग्जाम्पल देता हूँ। एग्जाम्पल्स देते देते ना दिन दिन बिता सकता हूँ, पूरा दिन दे सकता हूँ मैं आपको, इतने सारे एग्जाम्पल दिख जाएंगे। चलिए ये निफ्टी को एक बार हटा देते हैं, ठीक है। आपको लग रहा होगा निफ्टी निफ्टी दिखा रहे हो, बैंक निफ्टी खोल लेते हैं या फिर आपका कोई फेवरेट स्टॉक खोल लेंगे, ठीक है। अब ये हो गया, ये आ गया क्या, ये हो गया बैंक निफ्टी। बैंक निफ्टी को थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं टाइम फ्रेम, ठीक है। चलिए ये कुछ लेवल्स ड्रॉ है, मैं इनको एक बार मिटा देता हूँ ताकि आपको चार्ट्स क्लियर रहें, ठीक है। आपको पता रहे कि भाई चार्ट्स में ऑलरेडी पहले से कुछ ड्रॉ नहीं है, ओके। चलिए अब मुझे एक बात बताइए, चलिए आपने एक लाइन खींची हुई है, ठीक है। मुझे एक बात बताइए कि आपको यहाँ कैसे पता चलेगा कि प्राइस यहाँ से डाउन जाने वाला है या यहाँ से अप जाने वाला है, कैसे पता चलेगा? बेसिक सा बात है, आपने लाइन खींची हुई है, आप देखोगे भाई आपको आगे का नहीं दिखता ट्रेडिंग में, आपको पीछे का तो दिखता है ना भाई। यहाँ तो दिख रहा है ना कि पीछे प्राइस ने क्या किया, इतना तो दिखेगा ना कि पता चला आपको पीछे का भी नहीं दिख रहा, आगे का भी नहीं दिख रहा, आपको डिसाइड करना मार्केट का, ऐसा नहीं होता ना। आपको ऐसा दिखाया जाता है कि पीछे का आपको डाटा दे दिया गया है, अब आपको ये डिसाइड करना है कि आगे क्या होने वाला है, ठीक है। मुझे एक चीज़ बताइए, यहाँ पे आपको प-, यहाँ पे, यहाँ पे आप प्राइस आ रहा है आपका, आपको पता नहीं है यहाँ पर प्राइस क्या एक्ट करने वाला है, ठीक है। अब इस चीज़ को मेरे को एक बार एक्सप्लेन कीजिए, आपको पता है प्राइस ने प-, पीछे क्या एक्ट किया है, ठीक है। अब आप यहाँ पे इतना तो कर सकते हो ना कि हाँ भाई आपके दिमाग में ये चीज़ ला तो सकते हो ना कि प्राइस यहाँ से वापस फॉल हो सकता है, ठीक है। क्या किया है प्राइस ने यहाँ पे, देखिए फॉल हो गया price. This is called price action guys. Price पीछे क्या एक्ट कर रहा है उसके हिसाब से आपको देखना है बस, और कुछ नहीं करना है, ठीक है। चलिए इसको भी रेस कर देता हूं मैं और आपको एग्जांपल देता हूं। देखिए जिस चीज़ को जितना आसान तरीके से समझोगे ना उतना बढ़िया है, ठीक है। हर चीज़ को तरीका होता है समझने का, पढ़ने का और या आपके पढ़ाने वाले का, ठीक है। चलिए यहाँ पे देखिए, ये लाइन बनी हुई है। मुझे एक बात बताइए आप कि प्राइस ने यहाँ से ही क्यों एक्ट किया है, मुझे एक बात बताइए। आपके पास आंसर नहीं होगा, आपको पता होना चाहिए प्राइस जब इस लाइन के पास आया, अब ये लाइन आपने, आपने कुछ नहीं किया, आपने डॉट्स को ऐड किया है, बस इन दोनों डॉट्स को ऐड कर लिया, प्राइस अगली बार यहाँ पे आया, देखिए प्राइस ने ऐड कर दिया, ठीक है। यहाँ ध्यान से देखिए क्या हुआ है, पहली बार प्राइस आया अब गया, दूसरी बार प्राइस आया अब गया, तीसरी बार प्राइस आया फिर अब गया। तो यहाँ पे क्या समझ में आ रहा है, आपको पिछला डाटा देखना है एंड आपको आगे अब एक्शन लेना है, that's it, Price action. चलिए फिर और, और चीज़ें समझाता हूँ, ठीक है। ये तो आप समझ लीजिए, यहाँ ले लीजिए, ये एरिया ले लीजिए, ये एरिया मैंने अभी लिया क्या, आ, ओके, इस एरिया का एग्जांपल ले चुका हूँ, सॉरी, इसको फिर से मिटाता हूँ मैं। आ, और थोड़ा पीछे ले जाता हूँ, जस्ट अ सेकेंड ना। इसको अगर थोड़ा एक्सटेंड करूँगा ना तो आपको पता चलेगा कि प्राइस ने बहुत पहले, ये ट्रेंड लाइन जो प्राइस ने बनाई है, ये प्राइस ने पहले बहुत पहले यहाँ पे एक्ट किया है, ठीक है। जस्ट अ सेकेंड, देखिए यहाँ पे एक्ट किया, यहाँ पे एक्ट किया, यहाँ पे एक्ट किया, यहाँ पे एक्ट किया। That means आपको पिछला डाटा देखना है कि पहले क्या हो चुका है इस एरिया में जब प्राइस आया था, ठीक है। इस एरिया में मतलब इस लाइन के आसपास जब प्राइस आया तो प्राइस ने क्या एक्शन किया है, ठीक है। चलिए अब एक काम करता हूँ, जस्ट अ सेकेंड, आपको दिखाता हूँ एक चीज़। ओके वेट वेट वेट, चलिए एक और एग्जांपल देते हैं आपको। अब मुझे एक बात बताइए आप, मैंने चार्ट को जूम कर लिया वापस। अब आपको पता है यहाँ पे एक चीज़, यहाँ पे इस एरिया पे सिर्फ आपको फोकस करना है। आप मान के चलिए आपके सामने यहाँ चल रहा है मार्केट, ठीक है। अब आपको ये नहीं पता है कि आगे क्या होने वाला है, ठीक है। बताइए यहाँ पे क्या हुआ है, प्राइस ने एक्ट किया, प्राइस ऊपर गया, प्राइस ने एक्ट किया, प्राइस ऊपर गया, ठीक है। फिर प्राइस ने इसको ब्रेक डाउन करके प्राइस नीचे आ गया, ठीक है। अब इसी लाइन को आपने थोड़ा आगे तक ले लिया, आपने बोला कि मतलब थोड़ा आगे तक बस आपने खींच लिया। अब मुझे एक बात बताइए कि प्राइस जब इस एरिया में वापस आया है तो प्राइस मतलब इसी लाइन के आसपास क्यों वापस इसने सपोर्ट लिया है, ऐसा क्यों हुआ? क्यों? क्योंकि प्राइस जब लास्ट टाइम इस एरिया पे था तो उसमें इस एरिया से सपोर्ट लिया था, इस बार भी प्राइस ने सेम चीज की। That's it, okay. You have to see that price पिछली बार जब इस एरिया में आया था या फिर इस ट्रेंड लाइन के आसपास आया था या फिर इस सपोर्ट पे आया था या फिर इस रेजिस्टेंस पे आया था तो प्राइस ने क्या एक्ट किया था, that's it. आपको और कुछ नहीं करना है भाई, सिर्फ और सिर्फ कॉपी करना है कि प्राइस को देखना है कि भाई प्राइस इस एरिया पे था तो प्राइस ने कैसा एक्शन लिया था या क्या लिया था, इसके अलावा और कुछ नहीं करना है। ओके ओके, और एग्जांपल दे सकता हूँ क्या मैं आपको, जस्ट अ सेकेंड, मैं ट्राई करता हूँ आपको और इजी करने का, ठीक है। Okay just a second guys, just a second. यहाँ पर ट्रेंड लाइन ढूंढ रहा हूँ, ट्रेंड लाइन। चलिए एक ट्रेंड लाइन मिली, इससे आपको समझाने का ट्राई करता हूँ। अब आप मुझे एक बात बताइए, ये दिख रहा है आपको? होप दिख रहा होगा आपको। अब मुझे एक बात बताइए, प्राइस यहाँ से एक्ट किया, प्राइस रैली किया, प्राइस अगर यहाँ वापस भी आता ना तो भी प्राइस रैली करता। थर्ड टाइम आपको ये दो बार का पता है, आपने यहाँ पे एक्शन लिया, आपको ट्रेड मिल गई, आपका प्रॉफिट बन गया, फिर आपने एक्शन लिया, ट्रेड मिल गई। तो मेरा ये कहना है आपको बस डॉट्स ऐड करने हैं, that's it. आपको बस देखना है भाई कि प्राइस ने जब इस एक्शन पे, प्राइस इस एरिया पे आया है तो प्राइस ने लास्ट टाइम पे क्या एक्शन लिया, ठीक है। यहाँ पर एक और चीज़ लाइव दिखाता हूँ आपको, ध्यान से देखिएगा, ध्यान से देखिए। देखिए आपको पता है कि यहाँ पे प्राइस आया था तो रिजेक्शन किया था, ओके। अब बताइए ये बेरिश कैंडल, ये बेरिश कैंडल एंड इतनी बड़ी बेरिश कैंडल के बावजूद यहाँ पे बाइंग कहाँ से आ गई, कहाँ से आई? चलिए बताइए, ये जो बाइंग दिख रही है आपको ये कहाँ से आई? क्योंकि लोगों को पता है जब प्राइस लास्ट टाइम इस एरिया पे आया था तो प्राइस ने अच्छी खासी बाइंग दिखाई थी, that means यहाँ से वापस बाइंग आ गई। तो this is called price action guys. Price action कोई एकदम बड़ी चीज़ नहीं है, आपको चार्ट्स पर बस प्राइस क्या एक्ट कर रहा है, आपको बस प्राइस की लैंग्वेज समझनी है और कुछ नहीं है, ठीक है। अगर इसको और सिंप्लीफाई करने जाऊँ तो पूरा दिन लग जाएगा। मैं आपको और मैं जितने एग्जाम्पल्स दूंगा आपको उतना क्लैरिफिकेशन होता जाएगा, ठीक है। मेरे को पता है कि यहाँ पे लोग दो तीन एग्जाम्पल देखे होंगे, फिर अपने आप को समझ गए होंगे भाई कि हाँ मैं तो समझ गया, अब मैं कर लूँगा। भाई मेरे टाइम देना पड़ता है चार्ट्स को, समझ रहे हो, टाइम देना पड़ता है चार्ट्स को। चलिए अब मुझे एक बात बताइए, ध्यान से सुनिए, ध्यान से देखिए। प्राइस एक्ट किया, प्राइस अप गया, प्राइस एक्ट किया, प्राइस अप गया, प्राइस वापस से आया, प्राइस वापस अप गया। सिंपल सी चीज़ है। प्रीवियसली इस एरिया में क्या हुआ है वो प्राइस ने इसको दोहराया है, that's it, okay. इसको कहते हैं Price action trading. कृपया करके जहां से भी आपने ज्ञान लिया हो, अगर इसके अलावा किसी और ने कुछ पढ़ाया हो तो मैं आपको एक ही चीज़ बोलूँगा, एक साइड पे उसकी पढ़ाई को रख लीजिए, एक साइड पे ये पढ़ाया जो अभी आपने उसको रख लीजिए, एंड आपको जो जो ज़्यादा बेटर लगता है ना आप उस पर जाइए, okay. So that's it for now guys. I hope price action trading क्या होती है कुछ ना कुछ तो पॉइंट वन परसेंट तो आपको क्लैरिफिकेशन मिला होगा, ठीक है। मैं बस ये जानता हूँ यार, जैसा मार्केट ने मुझे पढ़ाया मैं आपको वैसा बता दूँ, ठीक है, that's it. इसके अलावा कुछ नहीं। अभी मेरे को अगर और कोई एग्जांपल अगर बात करते करते दिख गया ना तो मैं ले लूँगा आपके सामने। चलिए मिल गया, यहाँ देखिए, जस्ट अ सेकंड ना भाई, ऊपर से नीचे आ जाओ। ओके चलिए मुझे एक बात बताइए, प्राइस ने क्या एक्ट किया? सेलिंग आई, सेलिंग आई, ठीक है। ये यहाँ पे मार्केट गैप अप खुला था तो इसको छोड़ देना, ठीक है। वापस प्राइस यहाँ आया, फिर से गिर गया भाई, यहाँ फिर प्राइस आया, फिर गिर गया। क्या हो रहा है भाई? लास्ट में देखो ना, इस एरिया में देखो ना प्राइस ने यहाँ कैसे एक्ट किया है, तब ना आप यहाँ डिसीजन बना पाओगे, तब ना आपको पता चलेगा कि भाई यहाँ पे मेरे को क्या करना है। दैट्स इट गाइस, सिंपल सी चीज़ है, आपको प्रीवियस डाटा देखना है, ठीक है। पहले मार्केट ने यहाँ पे इस एरिया पे क्या किया, that's it. So that's it for now guys, please let me know in the comment section कि आपको ये वीडियो कुछ हेल्प किया कि नहीं, आपके लिए कुछ चीज़ें क्लियर हुई कि नहीं। That's it for now. Sunday की लर्निंग खत्म होती है यहीं पे। See you tomorrow in the market. अगर आपने टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया तो कर लीजिए, वहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें आपके नॉलेज की डेली डाली जाती। Okay, so that's it for now guys, please like the video, please give a thumbs up अगर आपको चीज़ें क्लैरिफाई हुई होंगी, and subscribe the channel, and do let me know in the comment section कि अगर आपको और कैसे वीडियो चाहिए। Thank you so much, bye bye guys, take care and lots of love from TradeLikeBerlin. Keep learning.